तो है गाइज इस कुल्दीब एंड यूपीस लाइबरी तो आज के स्लेक्षे में हम देखेंगे इंडिया और लग्जंबर्ग के बीच में जो वर्च्वल सम्मिट हुई है तो उसके बारे हम पढ़ेंगे स्लेक्षर में इसमें काफी साथ यूपीयर के साथ ये ओधर कंट्रीज के साथ ये वर्च्वल समिट करता है ना था पहले जो मादब face to face जो होती थी meeting उसको छोड़के जो विकोज अभी जो कोविट का जो time चल रहा है तो कोविट की time के वह से जो distance meeting करने है विकोज social distancing करना उसम पॉसिबल नहीं हो पाता तो इसी चीज को लेखते हुए इसमें virtual summit की जा रहे हैं जाने है virtual summit के वाने ठीक से तैन इसमें देखेंगे bilateral relation between India और लग्जंबर जो country है तो लग्जंबर countries और इंडिया के बीच में जो bilateral relation है आखिर इसमें और क्या है और लग्जंबर की जो position भी देखेंगे एरोप में और लग्जंबर का जो रोल है या जो critical जो रोल है जो European में वो भी जानेंगे इस lecture में इसके बाद यह news article यह है दूर दर्शिंड का cut out है तो यह दूर दर्शिंड का cut out है तो इसमें लिखा है कि PM ओधी एन प्रेमिर जेवियर बैटर जो की लग्जंबर के प्राइम मिनिस्टरों का नाम है जेवियर बैटर होड़ दा फर्स्ट इंडिया लग्जंबर वर्चुल सम्मिट मतलब सम्मिट तो अल्रेडी काफी सर्वें लेगी यह फर्स वर्चुल सम्मिट थी तो जितने भी यह सम्मिट हो रही है अगर आपने किया तब कर सकते हैं लिंग्स नीज़ी वीडियो के नीचे डिसब्सक्राइब कर सकते हैं और आफ योपी सी लाइवरी को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं इसके बाद वर्चुल सम्मिट मतलं एक तरह की कॉंफरेंस है जो की एक ऑल्लाइन प्लेटफरम पर होती है अनौन व video conferencing के त्रू होती है सेसमों इस video conferencing में that brings together expert speaker to present on a specific topic मतलब किसी specific topic पर वो बात होती है, वो meeting होती है, so अभी जो virtual summit हो रही है इंडिया और लग्जम्बर के बीच में, तो उसमें भी कुछ topic लिये गए होंगे, है इंडिया और लग्जुमर के बीच में होता है बागे अधर कंट्री करते हैं या जो भी कोविट की टाइम में काफी सारी मल्टी नेशनल कंपनी आप वह भी वर्चुल समिट करते हैं या जो वीडियो कॉंफरेंसिंग कर रहे हैं अपनी इंप्लोएंस के साथ या अधर के साथ सो यह वीडियो कॉंफरेंग यह वर्चुल समीट इस कोविट मतलब पोस्ट कोविट एरा में काफी ज़्यदा और इसका यूज किया जा रहा है सो इस चीज को आप याद रखना सो यह इसका एक एक्जमपल है सो हमारे जो इंडिया के प्राम मेंस्ट ने सो जो नीज़ा जो इसमें वह है कि राम मिलेंशन चने मोधी हैले बाले लेटर समीट विद जेवीर बैटल जो कि प्राम मिनिस्टर है ग्रैंड डिची ओफ लग्जमपर जो कि लग्जमपर का पूरा नाम है इसी यह पूरा नाम है वैसे हम उसको बोलता है लग्जमपर इन यह वर्चुल फॉर्मेट ऑन दे त्रस्डे इसी थ्रस्डे को यह वर्चुल समेट हुई थी तो इस मेटिंग में दब्ला प्राइम में से एक्सपर्स इस कॉंडोलेंस ऑन दा लॉस आफ लग्जंबर ऑन दा कांट ओ कोविड-19 ग्लोबल पेंडिविक विकोज जो कोविड-19 में जो दैथ हुई थी लग्जंगर में वो काफी जात होती विकोज जो लग्जंबर की जो पॉपुलेशन है वो आल्मोस 6.13 के सम्ति मदर 6 लाग के क काफी कम है कंट्री के अपरेज में लिए तो अगर मैं इसको अपने होम टाउन यह होम सीटी से कंपेर करूं जो कि मेरा अलीगड़ है तो उसकी पॉपुलेशन ही आठ लाग से जादा है more than 8 लाग है तो उससे कंपेर के जाए तो उससे भी काफी कम है तो अगर लग्जंब लग्जमार तो लग्जमार तो लग्जमार टोटल 29000 more than 29000 केसे जा चोके हैं को कोविट के सो इसमें जो 48000 तो पर मिलियन है इसमें देखा गया है तो उसमें जो टैट रूए है तो चैयल लाग जिसकी आबादी चैजिसकी पॉपुलिशन चैल लाग है तो उसके कंपेर में को देखे जाए तो यह देध काफी जाता है तो इसी चीज़ को देखते हुए हमाना इंडि प्राइमिस्ट है पहले तो कंडूल सिटींड लगजमा इसके बाद इसमें देखें लगजमर के बारे में आया तो लगजमर को थोड़े जान लेना चाहिए हो यह बढ़ाना और लग्जाह है small European country है मतलब European country का । ये European Union का Part है इसी वैसे इस को European country और ये European में भी आती थीcious को व्याद रख करना European country Small country है Sunland by Belgium France and Germany मतलब यह एक Landlock country rating land lock landlock country क्या हमती कौन से होती है जिसका जिसको कोई भी access नव मिले C का So इस पिक्चर में आप देखिए यह है लंग्जमर और लंग्जमर की बॉर्डर किसके सम्मेली हुई है यह हो गया बेल्जियम इधर साउथ में हो गया फ्रांस दैन इस्ट में हो गया जर्मनी टो, लंक्जमबर को किसी भी सी का access नहीं है। इसी चीज की वए से लंक्जमबर को एक landlocked country बोला जाता एक्जे मर ब्शे लोग्जमबर को थिस ? अगर किसी अपनी चीजों को इंपर्ट करना हूं नहे भी जिसill चीजों को next करना है। इस चीज कि वायसे उसको लेंड लॉब गोड बोला जाता जो इस चीज को आप जब रखना है क्या पाल्प सीड़ को विज मीrau मे बौ बडिया दिया तर दो और निसके डीटा के साब से जो की काफी काम है सो इसी चीज़ के विए से उनको मारे प्राइमिनिस्टर ने कडूलनस दीती है और इसकी अफिशल लेंग्वेज लगजम बर्गिस है और फेंच है और जर्मन है बिकॉज जो जहांके जो पॉपुलेशन नमचा फिट से फिप्टी परसेंटी काफी जाता है इसी चीज़ को आप याद रखना यह मैंना अब डिखाई रिया था तो इन 2020 रॉंग्ज्री रेंक इंड 2nd इंवर्मेंटल परफॉर्मेंट्स ईंडेक्स हो यह लगजमा के बार हो जाये गा की जो दो एटम्वार्मेंटल परफॉर्मेंट्स नेक्स है तो तो इस country की rank कितनी ती second ती, so इस चीज को याद रखना कि, out of 180 countries, इसकी position क्या रहती है, second, कि इसमें environmental performance index में, then the country wants to cut greenhouse gas emission by 55% in 10 years and reaches zero emission by 2050, इसमें की 10 साल के अंदर तो वह अपना गीनाउस के जो emission है, वह 55% कम कर देगी, और plus इसके बार zero emission कर देगी 2050 तक यह इसका goal है, लग्जमर कट्री का, और यह country इस चीज को achieve भी कर सकती हो, इसके अलावा, लग्जमर is a founding member, मतलब founding member है, European Union का है, OECD का है, United Nation का है, NATO का है, then Benelux, Benelux मतलब एक regional group है, मतलब एक regional group है किसका, B मतलब Belgium हो गया है, N मतलब Netherlands हो गया, L UX मतलब लग्जमर हो गया, यह तीन countries का, एक regional political group है, तो अपनी चीज़ों को और ज्यादा, मतलब politically और वैसी चीज़ों को देखते हैं, तो यह regional group है, सीज को याद रखना, then इसके बाद, इस जो meeting में जो points उठाएगे था, उसकी भी देखते है, इसमें जो प्राइम मिनिस्ट है, एक्षे इंडिया लग्जमर पार रलेशनशिप इन पोस्ट कोवीड वर्ड में, जो भी waiting हो रही है, वो पोस्ट कोवीड में हो, इसको जो relationship है, इंडिया लग्जमर के, वो और इस तरहीं करने के लिए बोल ले जा रहा है, इसमें कुछ areas भी define करें, like financially technology में होने चाहिए, then green financing में होने चाहिए, then space application, इसके बाद digital innovation, then start-ups में, इंडिया और लग्जमर की जो relation है, जो bilateral relation हो जाए, और ज्यादा इंकीज करने चाहिए, और इसके बाद, बाखी की जो primary step बोलता है दौनों की, वह also agreed to send the cooperation on the realizing effective multilateralism and combating global challenge है, मतब दौनों कंट्री कुछ जो global challenge है, like COVID-19 हो गया, भी जो काफी बड़ा COVID-19, जो global pandemic है, तो वह एक challenge है, then terrorism हो गया, then climate change हो गया, चीज़ों के अंगेश दोनों country साथ में खड़ी रहेंगी, इस चीज़ों को याद रखना, दोनों country इस चीज़ों के अंगेश नहींश रहोंगे, और उसमें और जारा cooperation को और जारा increase करनेंगे, इसको इस तरह जारा बनाएंगे, दोनों के बीच में, और इसके बाद में, इंडिया ने लाग संबर की जो अनौवस्मेंट है कि वह आई है, ऐसे मतलब इंटरनेशनल सोल अलाएंस, मतलब लाग संबर इंटरनेशनल सोलर अलाइंस को जॉइन करेगा, तो उस छीज को इंडिया ने वयलकम क्या है, एस चीज को याद रखना है, ला and also invited to join the coalition for disaster resilient infrastructure CDR में भी इसको और ज्यादा invite करने के लिए invitation दिया है then इसके बाद agreement है जो की sign किये गए है so memorandum मतलब इसमें MOU sign किये इसको memorandum of understanding बोला जाता है MOU between the India and India के India international exchange जो की India index बोलता है then Luxembourg stock exchange then उसके लावे state bank of India और Luxembourg stock exchange के बीच में यह MOU sign किये गए है जो MOU sign किये हैं उसका फाइदा क्या हो इस चीज़ की वैसे जो financial service है उनमें cooperation और increase होगा so अगर दोनों countries में के जो institution राइक से भी हो गया यह state bank हो गया यह stock exchange हो गया so वहाँ पर अलगला countries की company listed होगी तो वहाँ फाइनेशल फाइनेशली जो roots है वो और जारे डीपन होगी तो और जारे डीपन होगी तो वहाँ पर business और जारे इंप्रूव होगा दोनों countries हो इसी चीज़ यह फाइनेशल जो service है वो उनमें जो और प्रोवाइड की जाएंगी तो उनमें और कोड़ा cooperation होगा then industry maintenance होगा वो अदर इंक्रीज होगा इंडरी मेंटेंस होगा orderly market हो गया वो अदर इंक्रीज होगा इंडिया के साथ अगर ऐसे चीज़ां को और ज्यादे इंक्रीज करेगा तो इंडिया के लिए काफी ज्यादा benefit होगा विकॉज जो हमारे foreign minister अगर इंडिया को European Union के साथ deal करनी पड़ेगी तो ऐसे ही चोटी European countries के जो countries है जो पार्ट है उनके साथ अपनी और ज्यादा corporation increase करनी पड़ी तो अगर हम अगर इंडिया लग्जमर सिटीज के साथ अपनी इंडिया को इंडिया को बाइपस करने के लिए ऐसे सारी मूप्स की काफी ज़र ज़रता है इंडिया को सो लग्जमर और यह इसलिए ज़र बिकोज लग्जमर जो है एक फाउंडिंग मेंबर है European Union का जो मैंने बता है नाटो बेनलेक्स और European Union और EECD तो और सब्सक्राइब काफी सारी एजंसी है उसमें लग्जमर सिटीज में है इसी चीज की वैसे लग्जमर कंट्री का रोल काफी ज़्यादा और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है तो अगर इंडिया को अगर करने चाहिए वह काफी ज़्यादा इंपोर्टन हो जाता है देन इसके बाद जो फाइनिशल रिलिशन है वह भी ज़्यादा इनकीज होएंगे यह जो डिफाइन करेंगे लाइक तौनों कंट्री इसके बीच में लॉग्स्टेंडिक कोपरेशन लाइए स्टील सेक्टर में है जो इंडिया अपना स्टील इंपोर्ट मतर्ण एक्सपोर्ट करता है लग्जंवर सिटी इंपोर्ट करता है और इसके लावग जो और भी उपरश्टिटी है उनको एक्स्पोर की जाएगे और इनको एक्स्पेंड किया जाएगा बाकि अधर इसके बाद इंडिया के बीच में जो जादा होगी तो वो दौनों के बीच में जो कंपनीज हैं जो लिस्टेट होंगी जो इसके बाद लगजम के बाद बताएं कि लिडिंग इंटरनेशन फाइन सेंटर इन यूरूप काफी लीडिंग इंटरनेशन फाइन सेंटर है यूरूप में इटके एक्ट एस इंपोर्टेंट ब्रीज तुए एक तरह का ब्रीज की तरह काम करेगा इंडिया और यूरूप मार्केट के बीच में हैं इसके बाद इसके बाद इंडिया प्रोवाइड करता है लगजम को कि जो इसरो जो सर्विस प्रोवाइड करता है उसका यूनों ने यूज कर लाइक लाइक लाउंचिंग देर सेटलर में लाउंच करने के लिए इसा 9 कस्टमर सैटलाइट और नॉवमबर सैवेन तो इस चीज की वएसे इंडिया और लगजम के बीच में और कॉपरिशन और ज्यादे इंग्रीज होता सर्विस एक्चेंज करने का विएसे तैन इसके बाद इसके बाद इन इंडिया और लगजम का लगजम करता है इंडिया के लिए उसको सपोर्ट करता है इंडिया को और इसमें जो नॉन पर्वामेंट मेंबर है उसकी एक्सपेंशन करने के लिए लगजम के लिए लगजम कर प्रूट करता है इंडिया को और इसके बाद इसके बाद एक्पर्मेंट मेंबर्सिफ of United Security Council, मतब इंडिया को परनायट मेंबर से दिलाने के लिए UN Security Council में लग्जमबर भी इसको सपोर्ट करता है, इसके बाद, इंडिया सपोर्ट लग्जमबर केंडिया तो दोनों के बीच में इसके लावब बोथ कंडम दा टर्रिजम मतब दोनों के टर्रिजम को करता है और जो और इसकी जो भी और भी फार्म में उसको भी कंडम करता है मतब जो भी इंटरनेशनल अफ़र्ट एट टरिजम को टैकल करने के लिए जैसे कि होगा इसको भी लावब सपोर्ट करता है जो हमें से टास्क फोर्ट का मतब रोल क्या है टू प्रिवेंट एंड कॉंबेट टरिजम फंडिंग को रोकता है इस चीज़ को भी लावब सपोर्ट करता है इस लेक्शन में इंडिया और लावब के बीच में जो रिलेशन है वो दिखाया गया है वो शो गया और प्लस जो अभी जो विरिच्वल सब्मेंट वे जो सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज सब्सक्राइब लाइबरी एंड प्रेस दा बैल आइकन फॉर अप्डेट्स दन्याबाद हम आपनान झालो हम और लावफ जान समत्स मासा ढालो